से नमस्कार साथियों मैं आर्पिनकुमार गुपता आप सभी साथ हो और से अध्यक्ट पर स्वागत करता हूं आशा करते हैं आप सब लोग होंगे प्रच्षetzen ले करें हो करेंगे या कह सकते हरा था के बारे में अध्यन करेंगे यह तोगे आमोमन आपके में सीदे सीधे पूछे जाते हैं और पूछे जाने की पूरी हरप SMETA किoda हम चर्चा करते हैं तो पाते हैं किम्डास्व इनके इसलिबाइस्टन आखिर सिंदु नदी के किनारे के आसपास में ब्रिस्तित एक पैली हुई या कह सकते हैं इस्थित या बेवस्थित एक शभ्यता हुआ करती है जिसको हम सिंदु घाटी सभ्यता के नाम से जानते हैं क्या है सिंदु नदी के सिंदु नदी के किनारे आसपास में सभविष च यह जहां करें हैं सभ्यता सब्द नाम मतलब होता है पहले हम जान लेते हैं सिंदु है सिंदु एक रिवर है घाटी क्या उसके आसपास का चेत्र है और शबता क्या एक सब्द है संस्कृति या कह सकते हैं कल्चर का मतलब क्या होता है लोगों का रहन सहन बोल चाल एक निश्चित भू विन्यास के आधार पर कह सकते हैं जैसे कि किसी परदेश का किसी राज का अप रिवर है लेकिन जब कई सारी संस्कृतियों का नियाता है और भूभाफ का निर्माड होता है तो उचर्ण नाजिकी परफास नीं हर कि नाम से जाना जाता है पहते हैं चाली आगे हम बढ़ते हैं फर्रप्राइब कि वारे उम चंटा करते हैं तो पहते हैं आखिर हम्हें डिमार्ड में आता है जैसा कि fråई पूछा गया है कि खी rated हें अब शर्पाभ श्बेदा को ढूं कहरा ढूर की पहले हमारे क्वेश्षिक यही आता है तो हम पाते हैं कि Indus Valley Civilization या सिंदुगाटी सब्वेता के कई नाम हमें देखने को मिलते हैं पहला जो नाम है वो नाम ही क्या मिलता है हमें हरपा शब्वेता मिलता है पहला नाम है अब क्या है इस पे अगर हम चाहते हैं तो सबसे पहली जो खुदाई हुई है जो सबसे पहला जो हमें पूरा आस्थल पराप्त हुआ है या सबसे पहला जो हमें उत्खनन की परमाण मिले हैं वो कहां से मिले हैं हरपा से मिले हुए और हरपा जैसी मिलती जुलती चीजों जो भी वस्तुवें वहां से मिली तो उनको क्या बना लिया गया एक आधार बना येensa किसे क्या है कि सिंद्धुगार्टी सभ्यता को हम हड़वपा सभ्यता के नाम से धी जानते हैं अध्यशक्रों इस जैसा कि यहां स्विक्सित का नगिय सभ्था का मतलब क्या है, नगट नगरिय सभ्था है, यह है क्वेस्चन आता है, यहां प्रप्र नगर का मतलब क्या होता है, अगर देखा जाए तो आता होगा कि पकती हैं वो लोगों की किस संक्री के अधिक सेक्टर में इन्वालव हो जैसे कि वो धन्ले हो गया इंडस्री हो गया विजनेस हो गया जब इसमें इन्वाल होती है तो वो क्याला कहलाती है वो शब्विता नग्रिय शब्विता कहलाती है और ग्रामीर संस्किति या ग्रामीर सब्विता किसे कहेंगे ग्रामीर कौन होते हैं जहां पर 70% से अधिक की आबादी जो है वो एग्रीकल्चर सेक्टर में एग्रीक बिक्सित कांश्योगीन सब पहता है अब कांश्योगीनिसे की कहा गया मानों को सबसे पहले कया जोंग पूछ करती है तो इसमें क्या की उकुछ डैबलप सार्म में आया ज नहीं जसे हम कासा के नाम से जानते हैं घूसे र्लव के नाम से जानते हैं तो इस युग में कासे का इस्तमाल किया गया है थीक है कि अपिछा ते कि अस्थान पर कह सकते हैं पर कांसे का इस्तेमाल किया गया है, यही करण है, इसे हम कांस्युगीन सभ्था के नाम से जानते हैं, ठीक है, उसके साथ अजमें यहाँ पे लेखनकला, नगर सहरों में रहने वाले सभ्थाओं के पर्थिक गूरूप में इसे माना जाता है, नाम करण पर आते हैं, तो भार जानते हैं जैसा कि पहला हमने नामकरार इसका कर दिया किसा क्या है यह कांश यूगीन सब्वेता कहते हैं दूसरा जो नाम आ जाता है इसका यह जा जाता है शैंधो शब्वेता इसका जो दूसरा नाम आ जाता है वह आ जाता यहां पर शैंधो शब्वेता का मतलब क्या होता है कि शायदो सभेता का मतलब होता है सिंध till या कह सकते हैं उसकी सहायक नदियों के किनारी बसी है सभेता को знаем से जानटे हैं तो किसका नाम करण आ जाता है सथी साथ एक नया नाम में एक और नाम देखने को मिल जाता है सिंद्य। सभाष्वत्त के नाम से रिख कहा है यह जाता है यह फहले सरस्वती हैं इस चेंठ में वहां करते थी तो उसके आसपास जो चाते हैं तो सिम्द सरस्वती के नाम से जाना जाता है इसका अनार हमें नहुंद देखने को मिल जाता है कर शनका भंधाय कर सब्हता Parasad yukjen sabbehet सब्हत problems कि अब प्रस्तर धात्युगिन सभिता का मतलब क्या है चालको लिथिक शिवलाईजेशन यह चालको लिथिक एज तो मानों ने विकास के करम में सबसे पहले पत्थरों के साथ इस्तमाल किया और एक तर्म ऐसा आएगा जो हम देखते हैं पासार काल से लेकर के मद्द पासार क यह मीं परिवर्थन देख्यों कि इस करम में पहुंशते पहुंशते मानों ने क्या किया अब धातुओं करने मतलब एक टाइम साइब जब पत्थर इस्तवाल हो रहा होगा धी दीर धीर ध्यवात्तों के फश्चाद क्या होगा जब धात्व के ग्न हो जाएका तो धातू से धीर दीरे उपकरण और अजार उपकरण वगरा बनना प्रारव हो जाएंगे दीरे दीरे यह सब्धिता जब पर ऐसा एक समय आएगा पीक पर पहुंचेगी तो वहां पर क्या है वहां पर क्या है धात्मों की परियोग की बहुलता बढ़ जाएगी जिबकि क्या है पत्थर के दर्यक्सार से जाना जाता है थाभेक्या सब्धिक क्या अधार मानने के मानने के परांत में क्या है हम इसे धीरे-धीरे हडपा कहने लगे हडपा जैसा है यह जीवास मिले हुए वह हडपा जैसे मिले हुए तो फिर हडपा कहते कहते हम यूश्टू हो गए और हम उसे किस नाम से जानने लगे हडपा के नाम से जानने लगे जैसा कि यहां पर लिखा हुआ है कि सभिता को पर्थम खोजा गया अस्थाल है वह हडपा है जो रावी नदी के तड़ पर क्या है इस्थित्र आगे हम बढ़ते है और जो खोजने के मिले जैसे कि उसका करम में मिलता है काली वंगा मिलता है जएर सारे हमें क्या है ठीर Сबभे करके क्या है हमें नगर अगर हम इसके चलते हैं कि हरपा सबेता की को जब किसने की यह अगर हम जाते हैं तो पाते हैं कि हरपा सबहता की जो जानकारी हमें सरपर्थम मिली है वो कब से मिली है किसंने सरपर्थम दिया है तो इस summät क्वेस्चन भी पूछा गया है आपके PCS Mac ने किया जे सरपर्थम ठीक है जिक्र किस ने किया सर पर्थम फोलेग किatellis लिए 826 के आसपास में 826 में एक विक्त हुआ करते थे जिनका नाम था चार्स महसन जिनका नाम क्या हुआ करता था चार्स महसन नाम हो करता है कब की बात है यह 1826 की बात चास मैसन नामक एक व्यक्त एक रास्ते से निकल रहे था तो उन्होंने देखा कि कुछ दूर अस्थाल पर क्या है कुछ लोग खुदाई कर रहे हैं और खुदाई से कुछ चीजे इटे पत्थर वगरा निकाल रहे हैं और लाकर के अपने घरों का लेगे हैं इन्होंने इस बात का जिक्र किया इस बात का देखा और इस बात का पहली बार जिक्र किया कि यहां पर जब गय देखें वहां से इह पत्थर वोगरा निकल लहीं सबसे पहला जो çalış जानकारी मिलती है वह centrif्ट बारे में कौन सबसे पहले उस घटना के बारे में लिखेट कि यहां पर कुछ तो जमीन के नीचे जरूर दफ़ान है या कुछ ना कुछ राज है जिसके बारे में हमें पता करना चाहिए लेकिन उस समय जो बिटिस थे उस समय जो हमारे यहां वेटिस सरकार हुआ करती थी उनका ध्यापार करता था ठीक है वह इन सब चीजों में नहीं पढ़ना चाहते थे तो इसी लिए उनका ध्यान की तरब नहीं गया आगे चल करके 1853 में 1853 में एक विट दिवा करते थे जिनका नाम है अलेगजेंडर कर्णिंगम जिनका नाम क्या है अलेगजेंडर कर्णिंगम आप जानते हैं 1853 का ऐसा दौर जब भारत में रेल्वे आया हुआ था भारत में जो पहली रेल्वे चलाईगी जरा कमेंड बॉक में एंसर दीजेगा भारत में पहली रेल्वे कहां से कहां तक चलाईगी तो यही पर क्या ठीक है 1853 के आसपास में रेल्वे का विकास हो रहा था और एक लाइन बिछाई जा रहे थी कराची से लाहौर के बीच में एक रेल्वे लाइन का निर्मार किया रहा था यहीं इसी में दो इंजीनियर करते थे जिनका नाम था डंटर ब्रदर्स करके जानना जाता है ठीक है ब्लीयम बेंटन तो दो विक्त हुआ करते थे उन्हों ने कुछ पट्रिया वीचाई जाते हैं तो उसकर पथर उंखरा की मायशोत विए तो उन्हें लेक उत्तिक है रहां पर जाकर के खुदाई के और खुदाई के दर्मियान उन्हें कुछ ऐसी चीज़े में और उन्हे जो जमीन के नीचे राज हुआ करते थे या कुदाई के दर्मियान जो वस्तोए मिलती थी उन्हें इस से बड़ा लगा हुआ करता था तो उन्होंने इस बात के भी जानकारी दी लेकिन उस समय के बेटे सरकार उसमें जी आदकारी कुछ रूप करते हैं तो आप इनको दीजी गाँचिए हम किलकता में इस्ठापित किया गया था हम वहां पर इसको जमा करा देंगेगे जो बहुमूल स Sweet होंग सबके इसको इंगलेंट ओर रह झाफ होंगे फिर वो इनको रहा करा देंगे लेकिन अध्य के लोई करके इन पर कोई एक देखा जाए तो विस्ति चर्चा यहां भी देखने को नहीं मिलती है फिर यह बात ऐसे रही गई लेकिन पुरातत के रूप में कह सकते हैं खुदाई के रूप में इन्हों का काम बड़ा लेखनी है अलगजंडर करिंगम को इसी लिए अलगजं का पिता ठीक है दा फार्दर आफ इंडियन आर्केलोजिस्ट यह कौन जाने जाते हैं नोन आज अलगजंडर करिंगम तो 1853 में इनका भी जिक्र है उसके साथ साथ ब्रेंटन बंद्रों का भी क्या है उलेख हमें देखने को मिलता है कि सारी चीज़ा ऐसे चल लेकिन इस प करमिक रूप से सपर क्या हुई है खुदाइया होई है 1921 में क्या हुई है क GH 15 aveta prior mode century in a good i'm just am chill born yesterday मैं ऐसी बताता है को टो जैसा कि हमने बता है कि अक्ठास्फ सुचबश में चार्स मैसन तक चर्फ मैसन ने सरपर्थम क्या किया था heal जिक्र किया इसके साथ 1853 underneath 1853 में क्या आता है अलेक्जंडर कर्निंगम reg 아니라 अन्हां पर इंडेस्टव सिभ्लाइजसन के खोज में अलेक्जंडर कर निंग्गम आता बागि उसके साथ इसके आखरंगर को देखा जाए तो 1921 में इससे सबसे पहला ड़ो का नामक stell फोजनल 있으면 गोजाई दया रामसाहिंवी के नीतत में याहत की क्या होती है हमने आपको पहले बता च्छा नामक असथल की क्या की गई सरबर्थम क्या की कि गयी तो 1921 बीमें 1921 में हड़पा नामक अस्थाल की खोज्ज किस लिए कि हड़पा नामक अस्थाल की खोज दयाराम सहनी के नित्वत में क्या किया गया सरपर्थम इसको खोजांगे हं kimchi 171962 में एक defices other concept canamohan joda luk जिसका नाम क्या है जो कि यह भी पाकिस्तान में हरपा की फिलोकेशन क्या है पाकिस्तान है और मोहन पाकिस्तान है तो मोहन जोडळू की कुछ किसे ने की मोहन जोड़ू की कोर राकफल दास बनर्जी जी ने किया मोहन जोदुलो की खोज किस ने किया राक्षल दास बनर जी जी ने मोहन जोदुलो की क्या की थी खोज की थी तो हापा नामक अस्थल की कोच किसने की दयाराम साहिनी मोहन जोद्रों की खोच किसने की राक्षादास बने रजीम 1921 से यह जानकारी हमें परकास में आने लगी और इसकी भी कह सकते हैं हरपा सभेता का हमने एक ब्रिस्तित अध्यन करना क्या किया प्राहरंब किया अभी तक क्या है जो दौर जाना जाता था 1921 से पहले कि सबसे जो हमारा इतिहास सुरू होता हो कहां से सुरू होता है वैदिक सभेता से यह कह सकते हैं वैदिक एरा से सुरू होता है लेकिन यहां पर एक करांतकारी यहां पर एक करांतकारी खोज यह कह सकते हैं करांतकारी परिवरतन सब्हां देखने को मिलता है और जिसके माधयां और जि jump दिन से पता चलता है हरफपा सभिता क्या उध्य सबसे पुरानी सभिता हुआ कि जो कि क्या है जो कि कितनी पुरानी है लगभग इ ant Однако चर्चा कर रहे हैं कि जो कि कितनी पुरानी है लगभग यह तेइस सो पचास बीसी से लेकर के सात्रा सो पचास के मद्द क्या है यह सब्धा पूरी तरीके से पंद पी रही है और यह क्या है किसी नितनी कर रहा थह्त अगर निवसा विस्तार भारत महादीब में भारत के साथ पाकिस्तान अफ्गानिस्तान तक क्या है हमें देखने प्मिल्ताबार की सबसे जादा पुरास्थल भारत और पाकिस्तान के प्राप्ट हो एक दो हैं ईद्धा के teaches सरवाथिक प्रास्थल भारत से और इसके बाद पाकिस्तान से लेकिंघ कोज चुछी उस्समेय का भारत उस समय का भारत यानि 1921 का भारत भारत पाकिस्तान कुछ था ही नहीं कि उसमें टोटल वराल भाद था पहला हो जागा जाए पुरे आस्थाल वा करता था अगर हम सब्विता का विस्तार देख लेते हैं अगर हम सब्विता का विस्तार देखें कि सब्विता का विस्तार ठीक है कहां तक कि सब्विता फैली हुई है तो सब्विता का विस्तार अगर देखा है अगर हम मैप लगाते हैं तो मैप यह जंबू कस्मीर का च्छेतर जंबू कस्मी से चिनाव रिवर के किनारे बाज चिनाव रिवर knit अगर हम सिंद्व गاتि सबिटा का विस्तार देखते हैं तो उत्तर से कि तरह पाते हैं तो जम्भू कसमीर के मांडा जिला से ले करके यहां पर महारास्ट का इक्षेत्र आप कि परवरा नदी के किनारे इस्तित है अगर देखा जाएंडस वैली सिवेलाइजेशन का विस्तार कहां से दाइमाबाद परवरा नदी के किनारे तक ब्रिस्तित है अगर हम इसके साथ साथ इसके साथ साथ अगर हम जाते हैं और हम लेते हैं कि इसका पस्चिम से लेकर के पूर्व तक का इसका क्या विस्तार रहा है तो हम पाते हैं कि पाकिस्तान का एक प्रांत है जिसका नाम है का नाम है सुत कांगे डोर कि क्या नाम है सुत कांगे डोर जो कि दास्क नदी के किनारे तो या कहीं कुछ किताबें यह लिख देती है कि सर्य कहा पर इस्थेता है सब्सक्राइब किनारे तो अगर देखा जाएं इंडस्वली सिब्लाजिसन का विस्तार पश्चिम में पश्चिम के पाकिस्तान से पाकिस्तान के बलूचिस्तान के सुत कांगे डोर दास्क नदी से ले करके और यह कहां तक विस्तित है अगर हम पूरव की तरफ आते हैं तो पूरव में यह आपका यूपी और यूपी का एक जिला है जिसका नाम है मेरट और मेरट का एक छेत्र है जिसका नाम है आलमगीरपुर जिसका नाम है जिसका नाम है आलमगीरपुर यह हिंदन नदी के किनारे किस नदी के किनारे यह हिंदन नदी के किनारे इस्तित है हिंदन जो की यमना नदी की क्या है सहायक नदी है तो अगर देखा जाए देखा जाए अगर हम इसको एक स्टेट्मेंट में बनाते हैं कि इसका विस्तार देख लेते हैं तो पहले उत्तर से दच्छर की तरह आते हैं तो उत्तर से दच्छर से इंडस्वैली civilization का विस्तार जो है भोगलिक विस्तार इसका देखते हैं तो पाते हैं जंबू कस्मीर के मांडा जिला से ले करके और ये महाराष्ट के दाइमाबाद तक क्या है बिस्तित हैं साथी साथ ये पश्चिम से पूर्व की तरफ चलते हैं तो पश्चिम के पूर्व की तरफ जाने पर पता चलता है कि ये पाकिस्तान के ब्लूचिस्तान के प्राकिस्तान के ब्लूचिस्तान के सुथ कांगे डोर मकरांतर से ले करके उत सोदासो एक पाते हैं और पुरव से पश्चिनpse का इसका देखते हैं तो लगभग 16 bolon मतलब इतना इसका क्या है इतना अब इसका समझ सक्नें कि इसे बीशाल श्रभीता का किसनी विशाल भूमेरी का निस आप यहां पर देख सकते हैं ठीक हैं यहां पर क्या है आप देख सकते हैं कर सकते हैं यहां पर हम दास्क नदी यहां पर कह सकते हैं दास्क रिवर्ट और या फिर हम इसको क्या कर सकते हैं यहां नदी यो किसकी साइग नदी है यमना किसकी साइग नदी यमना यमना जना गुंद रखां परूर्ट मेल będzie घृतिनी ययुक्टाइड हैं तो हमने कि सभिता का विस्तार पस्च में सुतकांग्य जोल पाकिस्तान कि बुलुच्षिस्तान से लेकर पूर में आलंगीर पूर तक विस्तित है तक और उत्तर में जंबू कस्मीज से लेकर दच्छिन में दायमाबाद तक से 100 किलिमेटर लभेश्द पर इसका उदय हुआ इस सभित आप पंद्रा लाकście नौसकं की इसका हाफ सुला에 में भारट में फंजाब में और मंता है राजस्थान में देखने मना महाराष्ट में उत्तर परदिस तो अभी Can you जिक्रिवी किया है ठीक है उत्तरपर्दिस का हुलास नगर हो गया आलमगीर पूरास्थाल है यहां पर देखने को मिलता है पाकिस्तान में अगर देखा जाए तो पाश्मी पाकिस्तान पंजाब शिंद्र बलुचिस्तान प्रांथ और अफगानिस्तान में मुंडी काक और जुड़े हुए माने जाते हैं घूजरा हम बढ़ते हैं सरवाभा स्थर सवापरेखने वेद्रत हर कि अब बलारा चर्चा में रहा है गुचराद का इकस्थान क्या है लोठल क्या है बड़ा चरचा में रहा है लोथल के साथ धौला वीरा क्या है चर्चा में रहां तो यह सारी चर्चा में रहें अभी उस पर हम भी चर्चा करेंगे उस पर भी क्या है एक चर्चा करेंगे जो गुजरात से प्राप्त हैं गुजरात में एक आस्थान है गुजरात में एक है अस्थान लोथल जिसको हम सि या इसको हम बंदरगाह के नाम से क्या है कि डॉक यार्ड के नाम से हम जानते हैं सिंदुघाटी सभिता के महात्पूर अस्थर भगोल की स्थिति और महां से लाए गये वस्तों के बारे में क्या है हम चर्चा करेंगे नगर नियोजन जो सबसे बड़ी विश्यस्ता रही है इंडस्वेली सिब्लाइशन की वह नगर नियोजन को ले करके रही है नगर की यहां फिच्रस धिन विसेश्ताइम से आपके करे क्वेश्यस होचे गए हैं प्लय जो है यहां का जो सठो का व्यायदन हमें दो ₹ г पश्मी टीला के नाम से जानते हैं एक पूरवी टीला और दूसरे को क्या है दूसरे को हम पश्मी टीला के नाम से हम जानते हैं अब क्या विस्था и सहर का जो मुशली हमें देखाने को मिलता हे एक-दोह नभरों को छोड़ तो हर जगह में लुगा थे इंगे हो सक्कार हे एक पूरवी टिखालव में पताशमी तिला में जो गरह हमें लोग हैं वह किस छेतर में रहते हैं वह पश्चमी टीला उर्वी टीला जो थी वह क्या है हमें आम लोगों की बस्तिया खाय सकते हैं आम लोग यहां पर क्या है आम लोग यहां पर रहा करते थी यह सबसे बड़ी विश्यस्ताइं मिली उसके साथ साथ आपने बच्वन में पढ़ाई होगा कि सड़कों का जाल यहां पर बिच्छा हुआ था ग्रिड सिस्टम पर आधा उत्वा करती थी एसा कि हमें विश्यस्ताव में विश्यस्ताव में हो जाएंगी कि सिंध्य शरुपयता के द्वारा विश्यस्ता कि निर्माड करके बहुत ही अच्शे गया है इस सबीताका क्या है निर्माड क्या गया है सदके सीधी हुआ करते सब्सकूर Een करती थैं एक दूसरे को क्या करते थी पर सब्सक्राइबोल सब्सक्राइब कारती है सब्सक्राइब v Annika के किनारे इनकी जल निकासी जो अस्था के लिए देखने के किनारे हमें क्या हैं ये नालियों के भी क्या हैं परमाण मिले हुए सबके एक दूसरी दिसा में समकूर पर काटती थी और नगर को अनेक वरगाकार आयताकार चत्वुजाकार इन सब कि खंडों में विवाजित करती थी साथ है सिंद्व सब्विता में सरवादिक 14 सड़क मोहन जोद्रों से प्राप्त हुई है जिसकी चोड़ाई लगबग 10 मीटर तक हमें देखनों के मिली है और इसको कहा जाता है कि हो सकता ही राजपत हूँ क्योंकि हम जानते हैं कि इंड़ जुड़वा राध्धानी के रूप में जाना जाता है जुड़वा राध्धानी के रूप में जाना जाता है हमने आपको बताया कि हमने आपको बताया कि जैसे कि क्या है सड़के क्या हुआ करती थी सड़कों के किनारे नालिया बनी होती थी साथ ही साथ सड़कों के किनार के पर्माड मिले हैं जिसमें 45 कमरे अंगन रस्वई घर किनारी यासे कमरे होते थे बीच में क्या है आंगन के भी पर्माड मिलें साथ ही साथ असनानागार हमें मिला हुआ है कुछ घरों में बड़े सवचाले भी बना जाते थे आप अन्दाजा लगा सकते हैं कि कि इस पहले पिछले एक सचता को लेकर बड़ा जोर दिया गया है सवचाले के लिए अनदान दिये जा रहे हैं सरकार को ग्रामिक चेतरों में अधर्वास सवचाले नहीं हुआ करते थे ति गरों में कि अब इ podía सढक को फिल्ख करकी क्या है पीछे की तरफ कि टरफ कि लिए हमें यहाँ पर मकान जो मिले हुए है दोमजला मकान के पर्माण साथ हमें पक्की इटों के परीःग प्की इटों के परिएगनीं है उनका जो उसी हुआ निश्चुत अनपात में इससे इनका निर्मार होता था साथ ही साथ हमें क्या है अलंकृत इटे डिजाइंड इटे देखने के मिलते हैं जैसा कि अभी आप लोग जानते हैं कि अगर आप लोग अपने छेतर में पाएंगे तो देखेंगे कि इटे में कहीं जी ओ लिखा होता है कि टाटा लिखा होता है जी और टाटा को पता ही नहीं इवन नोकिया लिखा होता है एपल के इटे आ जाते हैं उनको खुदे नहीं पता उनने कब ठेका लगवाया है लेकिन ना इसमें क्या है यहां पर परमाण हमें देखने की मिलते हैं जैसा कि हमने बता है इनका सबसे मुख विस्यस्ता मिली है कि सहर का दो भागों में पश्मी टीला कूर्वी टीला ठीक है वेस्ट और इस्ट में क्या था जैसे कि अभी आप इस अंदाजा लगा सकते हैं कि आप जिस सहर में रहते हूंगे जिस कस्वें में रहते हूंगे का हिस्सा होता जो सिविल नाइन पुलिस लाइन के नाम से जहां पर आप देखेंगे काफी यादा डेवलोफ फार्म में वहां के जो नगर निगम होते नगर पंचायत होती है वहां पर भावने बने होते हैं तो बस ऐसे कह सकते सबसे क्रीमी जो लियर जो अधिकारी वर्लू बह quién करता है पाश्शमी तीला में रहता था और दूसरा क्या है पूरभ का नीचला नगर मिलता है निचला नगर क्या होता थो यह आम लोगोंक्त क्या हुआ करता था दूर्ख छेट्огन से बाहर उत्तर में टिलर के उत्खनन की कुछ महात् सब्सक्राइब व्या रहता है कि हाँ पर मजदूरों के लिए रहने इंक घर भी अलग से सर्मिक आउज के प्रमार्ट हमें मिलें हुए हैं और 15 मकान हम यहां से नहीं है अ और इसी के पास से हमें शोला भट्ठया पराप्त हुए जिसमें कोइले और राक मिली है इसे कहा जाता है कि अच्व कर गपी नगर दो खंडव में वाज़ितवा करता था पश्चिम् में दुर्ग छेत था पूरं में निश्ला नगर है दूर गिशेस से हमें सारजनिक इमारति पराप्त हुई है साती विशाल वस्नानागार जिसको हम क्या कहते हैं अजूबा कहा है ऐसकारों निस Ond比較 विशाल वस्नाना गा एक बड़ा आसा सवाना गार इसमें उतरने के लिए सीडें लगी प्रमाड हो सकता है या सागी असनान करते रहे हूं इसका ये भी परमाड हमें क्या है इस से यह भी हमें पता चलता अगर हम धर्म के हिससे से सोचेंगे तो यहाँ पर क्या है? यहां पकी इटो से नेश्न सिंद्ब सव्यता की सबसे सुन्दर करती मिली हुई है यह 180 फिट लंबी और 108 फिट क्या रही है चोड़ी रही है जिसको हम विशाल असनानागार देख लीजिगा स्थेयरी में रखते हैं इसके मंद एकटालाब है और तालाब लगबग 12 मीटर नंबा, 7 मीटर चोड़ा और लगबग 30 मीटर गहरा पकता है. तालाब पहुंचने के लिए सीडिया लगी हुई है, अगर आप किसी अस्थानों पर जाएए जिसे धारमिक अस्थानों पर जाते हैं, आप किसी भी धारमिक अस्थान पर चले तो कुछ हो सकता है इनका हो सकता है किसी बिसेस अशर पर गठाओ करके क्या करते रहे होंगे शामुहिक असनान भी करते रहे होंगे ठीक है साथी साथ हमें एक विशाल अन्नागार मिला हुए अब आप अंदाज रगा सकते हैं कितने डवलफ फार्म भी करते थे ताकि अगर कभी कि विसम परस्तितिया आ जाएं अनाज कि आउसकता महसूस हो तो क्या करेंगे क्या कि उसके लिए एक अन्नागार के भी क्या है अन्नागार के भी हमें यहां पर परमाण पराप्त हुए परोहित आवाज भी मिले हुए यह धेर सारे फीचर्स हैं चाहे वो चनु दौडढों हो लोथल हो ठीक है यह धेर सारे फीचर्स हो अगर हम इनके थोड़ा सा धार्मिक जीवन के तरब मूब करते हैं तो जो इंड सत्तात्मक्ट का मतलब जारी जाए कि यहां पर साथ समाज इससे पता चलता समाज कैसा हुआ करता था समाज चार भागों में बाटा जा सकता है त्विद्वान वर्ग हुआ करता था चार ब्यापारिय। इसका विभाजन हमें देखने को लेकिन इन में सबसे जादा जो महत्वपूरा स्थान रहा है वह व्यापारी वर्गुकारा व्यापारी क्योंकि आप जानते हैं इंडर्श विलाजिशन एक ब्यापार एक नगरी हुआ करती थी तो सिधा ब्यापार का बहुत बड़ा इनका रोल हुआ करता था यह सामाधिक जीवन के ब चित्रात्मग लिपी मिली हुई है अभी तक इसे पढ़ा नहीं जा सका है अभी तक इसे पढ़ा नहीं जा सका है इसको अभी तक पूरी तरीके से पढ़ा नहीं जा सका है, यही कारण है कि इंडस्वेली सिब्लाइजेशन को हम आद एतिहासिक शभता, प्रोटो हिस्टोर्कल पीरेड के नाम से भी जानते हैं, इसको हम आद एतिहासिक सभता के नाम से भी कह सकते हैं, ठीक है, वस्तर में, स उनी दोनों परकार के बस पहनते थे, मोहन जोदो से चान्दी की डिविया के अंदर लाल रंग के कपड़े का क्या है, साक्ष प्राप्त क्या है, तीक है, ऐसा हम अंदाजा लगा सकते हैं कि इस्तिरिया जो हुआ करती थी, वस्तर पहनती रहे होंगी, साल जैसा वस्तर क्य का निन सब का इस्तमाल करते थे, लिष्टेक, पाउडर और काजल के भी इस्तमाल करने के भी क्या है, हमें परमाण हमें यहां पर मिलती हैं, ठीक है, उसके साथ साथ कीमती पत्थरों, साधार पत्थरों, मिट्टी और हाती धास से आभूसर बनाया जाते थे, मुख जुबंद, बाल पे नगुठी, चूडिया, इत्यादी का परियोग करते थे, और उसके साथ सूने का बना हुआ अच्छा लड़ियों वाला यहां पर हार अपराप्त हुआ, तो मतलब यह इससे यह भी समझ सकते हैं, कि सूने का ग्यान इनको था, इनको क्या है, मन के और ग पूछा जा सकता है कि किन धात्यों से परचितवां करते थे, तो इन धात्यों से क्या है, यह परचित रहते थे, शॉंदर पर्शादन में, जैसा कि हमने आपको बता दिया है, सॉंदर परमार्ड प्रेमी हुआ करते थे, काजल के साक्ष मिले हडपा से, सफेद पाउडर के क्वंद के साख्ष मिलें हैं देखा जाए इनके जो अंतिम संसकार होता था है इनके उसके साथ साथ आंशिक समाधी कर प्रमार मिलते हैं इसमें क्या होता था जैसा कि आप जानते हैं पार्शी समाज में होता है कि कोई व्यक्ति जब जिसके मिर्त्य हो जाती है तो उसको एक निर्जन अस्थान पर ले जाकर के कुछ इस तुझ जो जुझा ले जाता है कुछ मिर्थ को क्या तीमिने की पर अब लाएन की पर्था भी दिखाई भी परती हैं धार्मी जीवन पर बात करें तो इंडस वैली सिब्लाइजेशन के लोग या सिंदु घाटे सभिता की ठीक है धार्मी थे धार्मी के तत्व हमें विद्धमान देखनों के मिलते हैं वह इतने ज्यादा परभावसाली नहीं हुआ करते थे उन देवत्यों की पू यानि की यग्यों के भी साक्ष मिले हैं यग करने के यह अगनी की भी क्या करते थे पूजा क्या करते थे इन में धार्मिक तत्व विद्धमान थे लेकिन इतना ज्यादा परभावसाली नहीं रहे इतना ज्यादा क्या है परभावसाली हमें देखने को नहीं मिलता है तो य तो धार्मी जीमन में यह देवी देताओं कि अनीग रूपों में पूजा करते था पूजा करते था अनीग रूपों में यहां पर हमें पूजा करने के साक्ष मिले हैं जल के पूजा करने के साक्ष मिले हैं उसके साथ साथ हमें यहां पर पशू के देवता पश्पत्सियों क के रूप में हमें मिलंती है एक हमें मिलती है एक वैट जो योग मुद्ड़ा में बैठा हुआ तो निरवन सकता है कि पता क्या हैं रहे हैं जिए कि दिर्मुखी देवता का भी चितर कि उबने निर्वस्ट बैठा हुआ है देवता के दाही वह एक हाथी बाग का चितर जैसा कि यहां पर यह देख सकते हैं इन्हीं को हमने किस नाम से कहा उन्हींकों हमने पशुपत दिव के िए नाम के नाम से सबू構 कर रहा है ऐ忠ा फिरन आप सबत्य ना मोदें क्या किया इनको सिवस से सम्मूधित क्या है कि क्योंकि आप जानते मां धलजी के साब बश्शुं की माना जाता है पुछा गया है कि सिंदु घाटी सब्यता कि खोज जान मार्शल लगाए अगर आप से कूछा जाता है सिंदु घाटी सब्यता सबसे पहले परकास में कौन लेकर क्या है तब आपको लगाना क्या है चालस मैसन और आप आप से पूछा जाता है कि हडपा की कोज किस ने की तो आज की क्लास में बस हम इतना ही रखते हैं ठीक है आज क्लास के लिए हम इतना रखते हैं अभी इस पर एक और लेक्टर लेकर करके आएंगे आप लोगे साथ बने रहें और चैनल को लाइक किरिए सब्सक्राइब क्यों बाइबाइब टेक केर जाहिए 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 जाहिए